जली को आग कहते हैं, बुझे तो राख कहते हैं, जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। तुमने हमारा नाम तो जरूर सुना होगा, नाम है shatrughan sinha. अब एक खामोश से लेकर जली को आग कहते हैं तक नब्बे के दशक में बड़े पर्दे पर जब भी उतरे तो एक नया जलवा बिखेरा। खास बात तो ये कि हिंदी फिल्मों में shatrughan sinha के सबसे ज्यादा डायलॉग्स चर्चा में रहे। फिल्मी पर्दे के बाद जब राजनीति में कदम रखा तो कभी गिरे, फिर उठे, फिर संभले और फिर कुछ इस तरह से अपना जलवा राजनीति में जमाए रखा। आज देश किसका के VIP सीट पर ऐसे संसदीय क्षेत्र के बारे में बात करेंगे जहां से वर्तमान में सांसद हैं shatrughan sinha. LokSabha का चुनाव है और चुनाव के बीच में एक ऐसी चर्चा हो रही है कि पश्चिम बंगाल के आसनसोल सीट पर फिल्मी पर्दे वाला नहीं बल्कि राजनीति पर्दे पर जो फाइट होने वाला है वो दो स्टार वार देखने को मिल सकता है। एक तरफ चर्चा है टीएमसी से shatrughan sinha को लेकर, तो जवाब में बीजेपी की तरफ से जो अभी खबर आ रही है कि फिल्म स्टार mithun chakraborty को मैदान में उतारा जा सकता है। अग्निमित्रा पॉल तेज तर्रार बीजेपी नेता हैं, लेकिन उपचुनाव में तीन लाख वोटों से shatrughan sinha से हार गए थे। इसी वजह से बीजेपी इस बार दाव नहीं खेलना चाहती। फिल्मी दुनिया में shatrughan sinha पर उस दौर में बीजेपी में आए थे जब बीजेपी दो सीटों वाली पार्टी हुआ करती थी। फिल्म स्टार होने के चलते बीजेपी में भीड़ जुटाने वाले स्टार कैंपेनर हुआ करते थे shatrughan sinha. बीजेपी के फाउंडर मेंबर जैसा दर्जा shatrughan sinha पर लगा होता था। लॉयल्टी के इनाम के तौर पर अटल आडवाणी ने shatrughan sinha को उन्नीस सौ छियानवे में राज्यसभा सांसद बनाया। वाजपेयी सरकार बनी तो स्वास्थ्य मंत्री और शिपिंग मंत्री भी बनाए गए। उन दिनों shatrughan sinha की उपयोगिता बीजेपी के लिए भीड़ जुटाने वाला नेता के तौर पर किया जाता था। दो टर्म में 12 साल राज्यसभा में बिताने के बाद पहली बार उन्होंने 2009 में होम टाउन पटना साहिब से लोकसभा चुनाव लड़ा और फिर जीत भी लिए। shatrughan sinha का बीजेपी में मामला गड़बड़ाने लगा जब उस दौर में शुरू हुआ जब मोदी शाह की बात आई तो उसके बाद shatrughan sinha धीरे-धीरे आउट होने लगे। 2014 में पटना साहिब से बीजेपी के टिकट पर चुनाव जीते भी, लेकिन मोदी सरकार के मंत्री नहीं बन पाए। यहीं से बीजेपी में उनकी चीजें खराब होने लगी थी। बीजेपी में रहकर shatrughan sinha सरकार के खिलाफ बोलने लगे। 2019 में पटना साहिब से न चुनाव का टिकट मिला, न राज्यसभा का और न मंत्री बन पाए। मोदी विरोधी नेता की इमेज के साथ कितने दिन तक टिके रहते shatrughan sinha, इसलिए कोई नया रास्ता भी वो ढूंढने लगे थे। सीटों का समीकरण और shatrughan sinha के बारे में पूरी जानकारी बताने से पहले आसनसोल के स्थानीय जानकारों का, पत्रकारों का क्या कुछ कहना है, पहले वो भी सुन लीजिए।
अब तक जो हम लोगों ने देखा है वो स्थिति यह है कि भाजपा के यहाँ वोटर्स बहुत हैं, बावजूद इसके भाजपा के न संगठक हैं न संगठन है, उसी में मार खा जाती है। पिछले दो बार तो भाजपा के ही सांसद रहे, इस बार भाजपा कोई ऐसा टक्कर देने वाले कैंडिडेट को नहीं उतार सका। इसलिए अभी तो ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि कौन ऊपर जाएगा। ये स्थिति तो अगर स्पष्ट नहीं होता है, प्रार्थियों के बारे में स्पष्ट नहीं होता है, तब तक सटीक कहना बहुत मुश्किल है और तभी लोगों की हलचल शुरू होगी।
ठीक है, लेकिन आ, हम बात करेंगे तो पिछले उपचुनाव में shatrughan sinha यहाँ से वर्तमान में तृणमूल कांग्रेस से सीट पर जीते हैं और क्या उनके उम्मीदवारी को लेकर पहले ही हम देख चुके हैं कि पार्टी सुप्रीमो ने उनके कैंडिडेट को घोषणा कर दिया है, तो इसका क्या टीएमसी को लाभ मिलेगा? बीजेपी क्या इस आगे घोषणा कर देने के कैंडिडेट को लेकर तो क्या बैकफुट पर है? उस पर अगर आप बताएं।
shatrughan sinha एक मजबूत उम्मीदवार है। पिछले चुनाव में हम लोगों ने देख चुका है कि यहाँ से भाजपा के सीट रहते हुए भी तीन लाख से अधिक वोटों से वो यहाँ से विजयी हुए थे। अब भाजपा से कोई करिश्माई नेता अगर आता है उनके सामने तो फिर ये सीट कांटे की टक्कर होगी, वरना अभी तक shatrughan sinha का पल्ला भारी है।
आप क्या बताएंगे इस पर?
यह बात सही है कि shatrughan sinha पिछली बार जो जीते हैं वो भारी मतों से जीते हैं। तो जब तक भाजपा कोई ऐसा कैंडिडेट नहीं देगी जो उनसे टक्कर ले सके, और ख़ास तौर से इस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में वो हैं, वहाँ बिहारियों की, बिहारी वोटरों की संख्या बहुत अधिक है, इसलिए उसको टक्कर देने वाला तो ऐसा ही चाहिए। उसके अलावा वो फैमिली बैकग्राउंड से रहे हैं, फिल्मी बैकग्राउंड का भी एक करिश्मा होता है, वो है। अगर इधर जो चर्चा है भाजपा के संबंध में कि यहाँ से mithun chakraborty को कैंडिडेट बनाया जा सकता है, तब हो सकता है ज़बरदस्त टक्कर हो।
अगर हम पूरे देशव्यापी की बात करें तो भाजपा या कांग्रेस, किसका आपको पाला मजबूत नजर आ रहा है?
अभी तक जो मजबूत है भाजपा का ही मजबूत है, क्योंकि पिछले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस काफ़ी कम सिमट सिमट गई थी और भाजपा अधिक रही थी। इस बार भी पाला भाजपा का ही भारी है।
इंडी गठबंधन तो देख रहे हैं जिस तरह mamata banerjee खुद अब तक आ, अब तक अपना रुख स्पष्ट नहीं कर रही है, इस स्थिति में आप क्या बोलेंगे?
इंडी गठबंधन तो बनता दिख नहीं रहा है पूरे देश में, सिर्फ बंगाल ही नहीं, इंडी गठबंधन शायद सफल हो पाए।
आप क्या राय है इस पर? हाँ,
इंडी गठबंधन तो पहले से ही फ्लॉप होती जा रही है। उधर न उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव उसके साथ तालमेल अभी तक नहीं हुआ है और टाल मटोल ही हो रहा है। पश्चिम बंगाल में तो पहले ही कह चुके हैं कि मैं किसी भी गठबंधन में जाने के लिए तैयार नहीं हूँ। और उसके अलावा सबसे बड़ी बात है, भाजपा के पास जो चेहरा है प्रधानमंत्री का, उसकी तुलना किसी पास नहीं है। और ये कांग्रेस, इंडी में अगर सबसे महत्वपूर्ण है कांग्रेस, कांग्रेस की स्थिति तो आप देख ही रहे हैं। एकमात्र राहुल गांधी को बार बार स्थापित करने के लिए स्थिति क्या है? तो चुनाव के समय जिस समय प्रचार में होना चाहिए, संगठन का काम देखना चाहिए, उन्होंने पता नहीं उनको किसी ने ये राय दे दिया, भारत जोड़ो यात्रा में वो निकल गए। तो इससे तो यह स्पष्ट है कि बड़ी गंभीरता से कांग्रेस खुद ही नहीं ले रही है इस चुनाव को।
और अब हम बात करेंगे जो पूरे देश में जो संसदीय चुनाव होने वाला है उसमें पीएम मोदी या राहुल, इन पे आपका क्या कहना है प्रधानमंत्री के तौर पे?
शत प्रतिशत नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री के तौर पर शत प्रतिशत नरेंद्र मोदी, राहुल गांधी की तुलना में।
आप क्या?
उनकी तुलना में, नरेंद्र मोदी की तुलना में अपने देश में किसी भी राजनीतिक दल में कोई नेता है ही नहीं जो उनसे मुकाबला कर सके, चेहरे के, खास तौर से चेहरे के ऊपर और उनका जो करिश्मा है, इसलिए वो स्पष्ट है, प्रधानमंत्री की कोई किसी के साथ कोई मुकाबला नहीं।
अब बात कर लेते हैं 2014 लोकसभा चुनाव परिणाम की। तो बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार थे बाबुल सुप्रियो, जिन्हें इस बार 2014 में चार लाख उन्नीस हजार नौ सौ तिरासी वोट मिला, जो कि छत्तीस दशमलव सात पांच फीसदी है। टीएमसी की तरफ से डोला सेन मैदान में उतरी, जिन्हें तीन लाख उनचास हजार पांच सौ तीन वोट मिले और इससे तीस दशमलव पांच आठ फीसदी वोट प्रतिशत मिला था। कांग्रेस की तरफ से इंद्राणी मिश्रा उतरी थी, जिन्हें अड़तालीस हजार पांच सौ दो वोट ही मिल सके थे, यानी चार दशमलव दो फीसदी वोट। कुल वोट प्रतिशत की बात करें 2014 लोकसभा चुनाव में तो सतहत्तर दशमलव सात छह फीसदी वोट प्रतिशत रहा था। 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले shatrughan सिन्हा कांग्रेस में आए। कांग्रेस ने टिकट तो दिया, लेकिन बदले में पटना साहिब की सीट नहीं जीत सके। चुनाव हारने के बाद कांग्रेस में कोई इंटरेस्ट भी नहीं रहा। उन्होंने तृणमूल कांग्रेस की राह थाम ली और उसके बाद उनकी एंट्री होती है टीएमसी में। लेकिन इस बीच में 2019 लोकसभा चुनाव परिणाम की अगर बात करें तो बीजेपी की तरफ से आसनसोल सीट से ही बाबुल सुप्रियो को मैदान में दोबारा उतारा गया था, जिन्हें छह लाख तैंतीस हजार तीन सौ अठहत्तर वोट मिले, इक्यावन दशमलव एक छह फीसदी वोट मिला था। टीएमसी की तरफ से मुनमुन सेन उतरी, जिन्हें चार लाख पैंतीस हजार चार सौ इकतालीस वोट मिला, पैंतीस दशमलव एक नौ फीसदी वोट प्रतिशत रहा। सीपीआई एम के तरफ से गौरांग चट्टोपाध्याय मैदान में उतरे, जिन्हें सत्तासी हजार छह सौ आठ वोट ही मिल सके, सात दशमलव शून्य आठ फीसदी वोट प्रतिशत रहा। कांग्रेस की तरफ से विश्वरूप मंडल उतरे, जिन्हें सिर्फ इक्कीस हजार अड़तीस वोट मिला, एक दशमलव सात फीसदी ही वोट प्रतिशत रहा। 2014 और 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में इसी सीट पर गायक बाबुल सुप्रियो ने जीत दर्ज की। मोदी सरकार में उन्हें केंद्रीय राज्य मंत्री का जिम्मा भी मिला। आसनसोल से बाबुल सुप्रियो दो बार लोकसभा चुनाव जीते थे, लेकिन 2021 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने बाबुल सुप्रियो को विधानसभा चुनाव लड़ने को कहा, जीतने पर विधानसभा में रहने दिया, लोकसभा सीट खाली करा ली। 2021 में उन्होंने इस्तीफा दे दिया बीजेपी से और बाद में टीएमसी में शामिल हो गए। विधानसभा चुनाव में वह विधायक चुने गए और राज्य मंत्री भी बनाए गए थे। इधर shatrughan सिन्हा की बुरी तरह से लड़खड़ाती राजनीति की पारी mamata banerjee ने संभाल ली थी। ममता और shatrughan सिन्हा का या shatrughan सिन्हा या बंगाल का कोई भी कनेक्शन नहीं बनता था, लेकिन ममता ने हिंदी भाषी वोटरों के लिए 2022 के उपचुनाव में आसनसोल से उम्मीदवार बना दिया shatrughan सिन्हा को।
उपचुनाव जीतने से shatrughan सिन्हा की राजनीति दोबारा से चमक गई। दिल्ली से आसनसोल की दूरी करीब एक हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर पड़ती है, लेकिन स्टार सांसद होने के बावजूद जब भी अपनी बातों को खामोशी से shatrughan सिन्हा रखते हैं तो आसनसोल से दिल्ली तक उनकी आवाज सुनाई देती है और उनके बातों पर गौर भी किया जाता है। आसनसोल कोलकाता के बाद पश्चिम बंगाल का सबसे बड़ा शहर है। छोटा नागपुर के पठार से लगभग मध्य में प्रदेश के पश्चिमी सीमा पर स्थित यह नगर खनिज पदार्थों से घनी है। यहाँ पर सेनेरायल साइकिल का भारत प्रसिद्ध कारखाना भी है। यह शहर भारत के उन ग्यारह शहरों में से एक है जो विश्व के सौ सबसे तेजी से विकसित हो रहे शहरों के सूची में आता है। प्रदेश की राजधानी कोलकाता से 200 किलोमीटर दूर दामोदर नदी की घाटी पर स्थित है आसनसोल और इसके अर्थव्यवस्था का आधार कोयला और स्टील है। घाघर बुरी चांदनी मंदिर, गैलेक्सी मॉल और उसके अलावा कल्याणेश्वरी मंदिर, नेहरू पार्क, बिहारी नाथ हिल यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल भी हैं। लेकिन आसनसोल की जनता की बात भी सुनना जरूरी है, क्योंकि वहां पर आसनसोल की जनता इस बार किसे चुनती है ये भी देखना जरूरी हो जाता है।
हाँ, वो तो एक्चुअल आसनसोल के हैं नहीं, वो तो हैं पटना के बिहारी बाबू।
लेकिन हम लोग तो देखे हैं कि इससे पहले भी जो दो पहले चुनाव हुआ है, पूर्व केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो ने भी इस सीट पे बीजेपी होकर जीता था, तो वो भी तो बाहरी ही थे।
नहीं, वो तो एक्चुअली कोलकाता के हैं, यहाँ के स्थानीय हैं।
हाँ।
और अभी तो क्या है कि यहाँ का लहर और ये अभी जब तक कोई दूसरे विपक्षी वगैरह कैंडिडेट नहीं खड़ा करते हैं तब तक कोई भी यहाँ पे बोलना मुश्किल है।
देखिए, हम आ, बात कर रहे हैं आ, कौन कैंडिडेट होगा आसनसोल में, कौन जीतेगा। अब हम और आ, कुछ लोगों से बात करेंगे। आप आपका नाम परिचय बताइए।
मोहम्मद कमरुज़्ज़मा खान, आसनसोल निवासी।
क्या लगता है कि आसनसोल सीट पर आ, किस कौन पार्टी जीतेगा?
हमको ये विश्वास है कि अभी माननीय एमपी जी जो हैं वो इस क्षेत्र के लिए अच्छा काम किए हैं, शांति बना के रखे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि वोट होना चाहिए अभी के दौर में रोज़गार पे, बेरोज़गारी पे, महंगाई पे। लोग उस पर वोट नहीं करके कुछ और मुद्दा लेकर करते हैं। ये दुर्भाग्य की बात है इस देशवासियों की, इसलिए इस चीज़ पर वोट होना चाहिए।
आप बताइए कि आसनसोल सीट पे आ, कौन कौन जीतेगा?
अब ये तो कहा नहीं जा सकता है, लेकिन अभी तो फ़िलहाल जो है टीएमसी के जो है shatrughan सिन्हा जी ही हैं, उन्हीं पे जो है उम्मीद किया जाता है।
आप बताइए कि आपका परिचय।
मैं स्वरूप सिन्हा आसनसोल लोकसभा के अंदर चुनाव के अंदर में ही है।
तो आसनसोल LokSabha सीट पर जो चुनाव होने वाला है, इस पे कौन जीतेगा, क्या लगता है आपको?
इसमें अभी तक हम लोग का जो भी है दिमाग में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चल रहे हैं, इसलिए कि आसनसोल लोकसभा चुनाव के अंदर में बहुत सारा बेरोजगार बेकार लड़का लोग बहुत अच्छा अच्छा जो भी कोयला में जो भी काम उम करते थे, चलो लोहा के व्यापारी भी काम उम करते, सब बंद हो चुके हैं। व्यापारी बहुत माने स्थिर से अगर देखा जाए तो बहुत डाउन बिलो फॉल में चल रहा है। तो इसलिए अभी कहा ना जा सकता है जो कौन जीतेंगे कौन हारेंगे, लेकिन सबको ही कुछ आदमी है जो बिहारी ऊपर माने आश्वासन रखे हैं जो आगे चलकर हो सकता है आसनसोल के बारे में कुछ सोचे। और रह गया सवाल बीजेपी का, बीजेपी का बढ़िया कैंडिडेट, बहुत बढ़िया सोशल वर्कर का कोई आए, अगर अच्छा ढंग से वो अगर सोच विचार करके अगर पब्लिक को मोनोपोली करते तो वो जीतेंगे, चाहे बिहारी वो जीतेंगे।
अब हम बात करेंगे आपसे, क्या लगता है कि आसनसोल सीट पे कौन जीत दर्ज करेगा?
मैं नारायण ठाकुर आसनसोल क्षेत्र निवासी हूँ और जहाँ तक इस क्षेत्र में जीतने का सवाल है तो मैं इस पर अपना टिप्पणी जो है सो अपना टिप्पणी हम रखना चाहूँगा कि आसनसोल औद्योगिक क्षेत्र जो है ये हिंदी भाषाभाषी बहुल इलाका है। इस पे विगत जो हमारा जो अपना अनुभव है कि दीदी दीदी एक प्रयोग के रूप में हिंदी कैंडिडेट shatrughan sinha को यहाँ उतार कर जयलाभ कर चुके। इससे अति उत्साहित होकर फिर दीदी shatrughan sinha के ऊपर फिर अपना मन जो आस्था विश्वास रखी है। हमको लगता है क्या कि shatrughan sinha जो है सो shatrughan sinha इस क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा काम किए हैं और उनका जो है सो एक पॉपुलैरिटी भी है, उनका विशाल अनुभव भी है राजनीतिक क्षेत्र में, इसलिए हमारे समझ से कि shatrughan sinha ही फार बेटर रहेगा।
देखिए, इन आ, हमने बात किया इनसे, ये बोल रहे हैं कि shatrughan sinha एक बेटर कैंडिडेट हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे आपसे, आपका नाम और परिचय बताइए।
मेरा नाम अरविंद कुमार सिंह, आसनसोल निवासी। हम सोचते हैं कि लोकल मुद्दा जो है, लोकल जो पॉलिटिकल पार्टी के लोग होंगे उनसे बेहतर बाहरी लोग नहीं समझ सकते हैं यहाँ के मुद्दा को। तो यहाँ के लोकल पार्टी से कौन आते हैं अभी तक तो क्लियर है नहीं। अगर क्लियर होता है तो फिर डिसीजन लिया जाएगा कि कौन जीतेंगे। हालांकि shatrughan sinha जी अभी फ़िलहाल में हैं हम हमारे, तो काम अच्छा कर रहे हैं, लेकिन बेरोजगारी बहुत सारा मुद्दा है, उन पर उनका विशेष ध्यान नहीं है।
तो आप क्या बोल रहे हैं कि लोकल कैंडिडेट होना चाहिए, जिस तरह shatrughan sinha बाहरी कैंडिडेट आप बोल रहे हैं, तो क्या लगता है कि स्थानीय कैंडिडेट होने से आप लोग के लिए लाभ होगा?
हाँ, स्थानीय कैंडिडेट होने से ये लाभ होगा कि हमारा जो बुनियादी सुविधा है उसके ऊपर वो विशेष फोकस करेंगे और उसके हिसाब से फिर वो काम करेंगे।
देखिए, अब हम बात करेंगे आपसे, आपका परिचय बताइए।
अच्छा, मेरा नाम है मृणाल मुखर्जी, मैं आसनसोल लोकसभा क्षेत्र अंतर्गत में ही आता हूँ। और रही बात, अभी तो शायद टीएमसी सिर्फ डिक्लेयर किया shatrughan सिन्हा का नाम, और कोई पार्टी डिक्लेयर अभी नहीं किया। और रही बात आसनसोल क्षेत्र का, अभी नाम हो रहा था, दो नाम ही उठ के आया, बाबुल सुप्रियो या फिर shatrughan सिन्हा नाम। दो टर्म बाबुल सुप्रियो था, एक टर्म shatrughan सिन्हा है। अभी भैया लोग सब अपना अपना प्रस्ताव बात कर रहे थे कि वो लोग कि लोकल होना चाहिए, लोकल स्थानीय। हम लोग क्या देखें, ये जो दो टर्म बाबुल सुप्रियो था, एक टर्म था आपका जाके shatrughan सिन्हा। हमारे जो क्षेत्र का जो सबसे दिक्कत वाला चीज़, हम लोग शिल्पांचल, कोयला शिल्पांचल में आते हैं। हमारे यहाँ डीसलगढ़ सकतोड़िया में आप पता लगाइए कितना कोलवरी बंद हो गया, ठीक है। आप मंगलपुर में देखिए, जो लेफ्ट का टाइम में जो फैक्ट्री सब बना था, छोटा छोटा फैक्ट्री, आज फैक्ट्री बंद हो गया। लेकिन आज तक संसद भवन में ना ही बाबुल सुप्रियो और ना ही shatrughan सिन्हा, ये जो कोयला कोलवरी जो बंद हो रहा, मजदूर का जो दिक्कत हो रहा है, ये सब लेकर आज तक भी सांसद को बोला नहीं है। मतलब सांसद में आज तक भी लोग इस सब पर क्वेश्चन उतारा नहीं है। हम लोग चाहते कोई पार्टी का है, लेकिन पॉलिटिकल पर्सन आना ठीक है। ये बाबुल सुप्रियो अब आज बीजेपी में था, कल टीएमसी में चला गया। shatrughan सिन्हा टीएमसी में, बीजेपी में था, टीएमसी में चला आया। और अभी जो आज जो माहौल हमारा आसनसोल शिल्पांचल में पूरा भारतवर्ष का लग रहा, एक तुष्टिकरण का राजनीति चल रहा, बीजेपी हिंदू को लेकर चल रहा, बंगाल का तृणमूल सरकार अल्पसंख्यक माइनॉरिटी मुसलमान को लेकर चल रहा, बांट दिया गया। ये सिर्फ इस जगह बांट दिया गया। आप लोग याद है 2004 में हमारे यहाँ से एक सांसद जीते थे कॉमरेड बंसुगोपाल चौधरी। उस समय दो हजार, 2014 में हमारा इकसठ एमपी था, इकसठ एमपी था। हम लोग फर्स्ट यूपीए गवर्नमेंट का सपोर्ट किए थे, साढ़े चार साल हमारा सपोर्ट में गवर्नमेंट चला था लगभग।
आसनसोल लोकसभा सीट के अंतर्गत विधानसभा की कुल सात सीटें आती हैं, जिनमें से पदावेश्वर, रानीगंज, इसके अलावा जमुरिया, आसनसोल दक्षिण, आसनसोल उत्तर, कुल्टी और बाराबनी शामिल है। ये सब विधानसभा की सीटें हैं। आसनसोल में जातीय समीकरण को समझे अगर तो जात के अनुसार से जनसंख्या के कितने फीसदी हैं, तो बौद्ध के शून्य दशमलव दो फीसदी हैं यहाँ पर जनसंख्या, ईसाई धर्म से शून्य दशमलव दो सात फीसदी, जैन धर्म से शून्य दशमलव दो फीसदी और मुसलमान की आबादी यहाँ पर बीस दशमलव सात तीन फीसदी है। अनुसूचित जाति के आबादी सत्ताईस दशमलव चार एक फीसदी है, अनुसूचित जनजाति छह दशमलव तीन फीसदी और इसके अलावा सिख समुदाय से शून्य दशमलव दो दो फीसदी यहाँ पर जो जाति के अनुमान लगाए गए हैं, ये जनसंख्या आबादी है, इसके बारे में जो जानकारी दी गई है। पुरुष मतदाता यहाँ पर आठ लाख तैतालीस हजार छह सौ तिरासी हैं, महिला मतदाता सात लाख बहत्तर हजार एक सौ अड़तीस है। कुल मतदाता की बात करें तो सोलह लाख पंद्रह हजार आठ सौ पैंसठ यहाँ पर मतदाता है। आसनसोल सीट का राजनीतिक इतिहास को समझना जरूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि ये एक अब VIP सीट हो गया। अक्सर यहाँ पर सिंगर और स्टार्स के ही वार देखने को मिलते हैं सीटों को लेकर। आसनसोल लोकसभा सीट की बात करें तो उन्नीस में अस्तित्व में ये सीट आया था। उन्नीस सौ बावन के बाद हुए दूसरे लोकसभा से चुनाव में कांग्रेस के मोनो मोहन दास सांसद बने थे। उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस से अतुल्य घोष सांसद बने। उन्नीस सौ सड़सठ में संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के देवेन सेन ने बाजी मारी। 1971 में सीपीएम के रॉबिन सेन सांसद चुने गए। इमरजेंसी के बाद 1977 में रॉबिन सेन दोबारा सांसद बने। 1980 और उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव में यहां से कांग्रेस उम्मीदवार ने बाजी मारी। 2009 तक इस सीट का प्रतिनिधित्व सीपीएम के उम्मीदवार ने किया लगातार तीन बार। उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव हरघन राय ने जीता था। इसके बाद से तीन चुनाव में उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2004 में विकास चौधरी चुनकर यहां से सांसद बने। 2005 में हुए उपचुनाव और 2009 में हुए चुनाव में यहां से बंसा गोपाल चौधरी ने जीत दर्ज की थी। सीपीएम के गढ़ को 2014 के चुनाव में बीजेपी ने धराशायी कर दिया। बीजेपी के बाबुल सुप्रियो यहां से लगातार 2014 और 2019 में चुनाव जीते हैं। 2024 में बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और कांग्रेस का अलायंस हो पाएगा, इसकी गुंजाइश लगातार कम होती जा रही है। ममता अकेले बीजेपी के खिलाफ 42 सीटों पर लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं। अब mamata banerjee ने अलायंस के बचे खुचे चांस की ऐसी तैसी करते हुए आसनसोल से shatrughan sinha को फिर से तृणमूल कांग्रेस का टिकट दे दिया है। आसनसोल में बंगाली और गैर बंगाली भाषी वोटरों की संख्या लगभग बराबर है। चर्चा है कि shatrughan sinha के जवाब में BJP film star mithun chakraborty को मैदान में उतार सकती है। अग्निमित्रा पॉल तेज तर्रार बीजेपी के नेता हैं, लेकिन उपचुनाव में तीन लाख वोटों से shatrughan sinha से हार गई थी, इसलिए उन्हें मैदान में इस बार बीजेपी नहीं उतारेगी। Mood of the nation survey को देखें कि बंगाल को लेकर जो हाल ही में सर्वे आया उसमें क्या कुछ कहता है, तो बंगाल की बयालीस सीटों पर टीएमसी को 22 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जो कि तैंतालीस दशमलव पांच फीसदी होता है। बीजेपी को उन्नीस सीटें, कांग्रेस को एक सीटें, एनडीए को चालीस फीसदी वोट, तो इंडिया के खाते में नौ दशमलव दो फीसदी वोट शेयर जाता हुआ दिखाया गया है। पिछले लोकसभा चुनाव की बात करें तो बीजेपी ने सभी को चौंकाते हुए 18 सीटें बंगाल में जीती थी। हालांकि सबसे ज्यादा सीटें mamata banerjee के टीएमसी के खाते में गई थी, लेकिन बीजेपी ने सभी को चौंका दिया था। इस लोकसभा चुनाव में सर्वे के मुताबिक टीएमसी 22 सीटें जीत रही है, लेकिन एनडीए के सीटों में पिछले साल के मुकाबले बढ़ोतरी हो सकती है। एनडीए उन्नीस सीटें जीत सकती है। टीएमसी और बीजेपी के बीच में सिर्फ तीन सीटों का अंतर नजर आ रहा है, लेकिन इंडिया गठबंधन में कांग्रेस को सिर्फ एक सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है। इससे पहले जब mamata banerjee की ओर से shatrughan sinha को आसनसोल सीट पर से उम्मीदवार घोषित किया गया था तो उन पर बाहरी होने का आरोप भी लगा था। बीजेपी ने shatrughan sinha को बाहरी बताते हुए अपनी जीत का दावा किया था, लेकिन बीजेपी पूरे चुनाव में कहीं से भी मुकाबले में नहीं दिखी थी और आखिर में shatrughan sinha जीत दर्ज कर लिए थे। अब 2024 लोकसभा चुनाव में देखना होगा कि शॉटगन को आसनसोल की जनता कितना पसंद करती है। आप देखते रहिए News Tak.